तो लीनियर इक्वेशन के बारे में मैंने आपको बताया कि एक ऐसी इक्वेशन जो आपके पास टू डी प्लेन के अंदर जब उसे ड्रॉ करें वो हमें एक लाइन, स्ट्रेट लाइन दे। मिसाल के तौर पे यहाँ पे ये हमारे पास इस तरीके से एक टू डी प्लेन है, ये एक्स है, ये हमारे पास वाई है, ठीक है, और हमारे पास जो लाइन बन रही है वो स्ट्रेट बन रही है। वो यहाँ पे स्ट्रेट बने, यहाँ पे स्ट्रेट बने, वो इस तरीके से स्ट्रेट बने, वो किसी भी तरीके से स्ट्रेट बने इस पूरे आर टू के अंदर, that is called linear equation, ठीक है। अब लीनियर इक्वेशन की तो आपको समझ आ गई और इसकी एग्जांपल्स मैं आपको बताते जा रहा हूं कि ये भी एग्जांपल हो सकती है, फलां भी हो सकती है, फलां भी हो सकती है, फलां भी हो सकती है। अब हम इससे थोड़ा सा आगे मूव करेंगे, हम टाइप्स देखेंगे कि types of linear equations क्या है। Types of linear equations, आपने अभी तक सिर्फ एक किस्म की लीनियर इक्वेशन देखी है, हम देखेंगे अब types of other linear equations, जिसमें सबसे पहली टाइप आपके पास है two variable linear equation. लो जनाबे वाला, पहली type two variable linear equation. Two variable कौन सी होगी? सिंपली आपको भी पता है, मैंने लिखा था three x plus two is equal to four. अगर मैं इसके साथ three x plus two y कर दूं तो मेरे पास एक वेरिएबल वाई हो गया और एक्स हो गया, ये दोनों वेरिएबल मेरे पास जब आ जाएंगे then I can say that this is two variable equation. और यूजुअली मैथमेटिक्स के अंदर आपके पास एक्स और वाई बहुत ज़्यादा यूज़ होते हैं two variable equation के लिए, तो आपने परेशान नहीं होना कि ये क्यों यूज़ हो रहे हैं, आप अपने भी वेरिएबल्स को लगा सकते हैं, ठीक है। और इसकी एग्जांपल ये आपके सामने मैंने बता दी है। फिर आती है आगे 3 वेरिएबल इक्वेशन, और आप जान गए होंगे कि जो हमारी दूसरी टाइप है 3 वेरिएबल इक्वेशन, उसकी 3 वेरिएबल इक्वेशन, और आपको पता है, बताने से पहले ही आपको पता चल गया होगा जब तीन वेरिएबल्स आ जाएं, तीन वेरिएबल्स क्या आ सकते हैं, एक्स भी आए, वाई भी आए, जी भी आए, ठीक है, is equal to कुछ भी, ठीक है। अब मैं आपको दिखाता हूं कि यहां पे मैं इक्वेशन लिखता हूं x minus two y plus z is equal to four, ठीक है। तो ये हमारे पास जो वेरिएबल्स हैं यहाँ पे एक्स है, वाई है और जी है, और अगर ये लीनियर इक्वेशन है तो इसको हम बोलेंगे 3 वेरिएबल लीनियर इक्वेशन, ठीक है। और इसके बाद 3 वेरिएबल के बाद तीसरी जो टाइप है वो हायर डायमेंशन होती है, higher dimensional equations.
ये एडवांस टॉपिक्स के अंदर जाती हैं जिसके अंदर आपके पास प्रैक्टिकल इम्प्लीकेशन जो है वो बहुत एडवांस टॉपिक्स में है जब आपके पास डायमेंशन ज़्यादा होती हैं, यानी कि तीन से भी ज़्यादा डायमेंशंस होती हैं। ठीक है, हमने जो two variable equation देखी है, यूजुअली यहाँ पे एक्स और वाई की वैल्यूज़ दी जाती हैं, एक्स क्या है वाई क्या है ये आपको मैंने पहले बता दिया, और ये आता है two coordinate real coordinate plane के अंदर, एक्स और वाई के अंदर, इसको हम इस प्लेन के अंदर देख सकते हैं। और अगर आप यहाँ पे आएँ एक्स वाई जी तो ये थ्री डायमेंशनल प्लेन के अंदर, यानी कि जहाँ दुनिया के अंदर हम रह रहे हैं, हम आगे पीछे भी जा सकते हैं, राइट लेफ्ट भी जा सकते हैं और ऊपर नीचे भी जा सकते हैं। So something like in and out और राइट लेफ्ट एंड ऊपर नीचे जब आप जाएंगे तो इस चीज़ को हम थ्री डायमेंशन बोलते हैं। इससे ज़्यादा भी अगर आपकी डायमेंशन है तो आप तब हाई डायमेंशन के अंदर थ्री वेरिएबल से भी ऊपर वाली जो इक्वेशंस हैं वो यूज़ करेंगे। और आपको पता है एडवांस मैथमेटिक्स के अंदर सिंबल्स बहुत ज़्यादा यूज़ होते हैं, वेरिएबल्स बहुत ज़्यादा यूज़ होते हैं। ठीक है जी, टाइप्स ऑफ इक्वेशंस आपको यहाँ पे समझ आ गई होंगी कि टाइप्स कौन कौन सी होती है लीनियर इक्वेशन की। हमने बताया कि जी one variable, sorry two variable equation, three variable equation and higher dimensional equation.